रॉबलिन शो के बारे में जैसा कि हम सभी जानते हैं कि डेली यूट्यूब पर लाइव होता है इंडियन टाइम के अनुसार मॉर्निंग में। सो इसी शो में एस सर कुछ दिन पहले लाइव आए थे एंड उनसे क्वेश्चन पूछा गया था कि एस सर अगर आप एक Founder होते, सो एज अ Founder आप क्या क्या करते, किन किन पॉइंट्स को आप यहाँ पे ध्यान रखते। तो एस सर ने इस पॉइंट के रिगार्डिंग, इस टॉपिक के रिगार्डिंग काफ़ी अच्छे से यहाँ पे एक्सप्लेन किया, कुछ पॉइंट को यहाँ पे उन्होंने कवर किया। डेफिनेटली उसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ एंड इस टॉपिक के रिगार्डिंग कुछ पॉइंट्स को मैंने भी नोट किया है, उसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ। I hope ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहेगी फ्रेंड। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे ऐश सर ने बताया था कि onpassive में, onpassive में जो न्यू लाइफ स्टार्ट होने वाली है, हमारी जो न्यू लाइफ आने वाली है, न्यू चैप्टर स्टार्ट होने वाला है, तो उसके लिए मैं हमेशा तैयार रहूँगा, पहले से ही तैयार रहूँगा। अगर यहाँ पे मैं थोड़ा सा और ऐड करूँ, मीन्स जो इकोसिस्टम में एक्टिविटी होने वाली है, जो चीज़ें आने वाली है, क्या क्या आने वाला, क्या क्या होने वाला, आप सभी को ऑलरेडी मालूम है। सो उन सभी चीज़ों के लिए मैं पहले से ही तैयार रहूँगा। जो भी एक्टिविटी करने को बोला जाता है, करने का ऑप्शन आता है, तुरंत इमीडिएटली उसको मैं करूंगा एंड उसके साथ मैं आगे बढ़ूंगा फ्रेंड। दूसरा पॉइंट उन्होंने बोला था कि जो भी इकोसिस्टम में जो भी पेड प्रोडक्ट्स आते हैं तो उनको मैं इमीडिएटली बाय करूंगा। फॉर एग्जांपल, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सबसे पहले O-Connect ही आना है, सो O-Connect आते ही इमीडिएटली बाय करूंगा। इसके बाद आने वाले टाइम में जितने भी हमारे पेड प्रोडक्ट आएंगे, जितने भी पैकेजेस अवेलेबल रहेंगे, सो इकोसिस्टम में जो हाईएस्ट पैकेज अवेलेबल रहेगा तो उसको मैं इमीडिएटली बाय करूंगा। हाईएस्ट पैकेज का ऑप्शन अगर मेरे पास है, एक्सेस मेरे पास है, सो डेफिनेटली वहाँ पे जो सेल जनरेट होगा उसका कमीशन मुझे मिलेगा। सो जितने भी पेड प्रोडक्ट लाइव होंगे, इकोसिस्टम में आएंगे, उन सभी को मैं बाय करूंगा, इमीडिएटली बाय करूंगा, हाईएस्ट पैकेज का एक्सेस मेरे पास रहेगा। तीसरा पॉइंट यहाँ पे ऐसा ने बोला था कि यहाँ पे मैं नॉलेज लेता रहूँगा। नॉलेज अगर बात करें फ्रेंड कि onpassive क्या है, onpassive के जो प्रोडक्ट्स हैं उनका यूज़ क्या है, कैसे काम करते हैं, जितने भी पेड प्रोडक्ट हैं, जितने भी फ्री प्रोडक्ट हैं या फिर पेड प्रोडक्ट हैं, जितने भी टूल्स हैं हमारे, तो क्या है, किस तरीके से काम करने वाले हैं, तो उनकी रिगार्डिंग में यहाँ पे नॉलेज लेता रहूँगा। चाहे वो onpassive का ऑफिशियल वेबसाइट हो, जैसा कि onpassive dot com official website से, या फिर onpassive का जो फेसबुक पेज है वहाँ से नॉलेज लेता रहूँगा। onpassive dot com पे जो ब्लॉग का सेक्शन है वहाँ पे ब्लॉग्स आते रहते हैं, उसको मैं पढ़ूंगा, वहाँ से नॉलेज लेता रहूँगा। onpassive का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है, वहाँ पर भी शॉर्ट्स वीडियो आते रहते हैं, उसको मैं देखता रहूँगा डेली। तो हर एक जगह से onpassive के साइट से, यानी कि जितने भी सोशल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म है तो वहाँ से मैं लेता रहूँगा। Instagram, Facebook page, YouTube, onpassive official website, जहाँ से भी मैं नॉलेज ले सकता हूँ, डेफिनेटली डेली के डेली मैं यहाँ पे onpassive के रिगार्डिंग, onpassive के प्रोडक्ट के रिगार्डिंग, टेक्नोलॉजी के रिगार्डिंग, इंटरनेट के रिगार्डिंग यहाँ पे मैं नॉलेज लेता रहूँगा फ्रेंड। या फिर यूट्यूब पे अगर कुछ अच्छी वीडियोस आती हैं तो उनको मैं देखता रहूँगा, सीखता रहूँगा, समझता रहूँगा। मतलब डेली मैं यहाँ पे कुछ ना कुछ सीखता रहूँगा onpassive के बारे में। इसके बाद यहाँ पे ऐसा ने बताया फ्रेंड कि अगर कोई यहाँ पे कॉर्पोरेट वेबिनार होता है onpassive की तरफ से, ऑफिशियल कोई वेबिनार होता है, तो इसको मैं ज़रूर अटेंड करूंगा, कोई भी वेबिनार मिस नहीं करूंगा। इससे क्या होगा कि onpassive में क्या हो रहा है, क्या होने वाला है या फिर क्या हो सकता है, उसके बारे में हमें यहाँ पे अर्ली जानकारी मिलेगी, क्या होने वाला, ग्रोथ कहाँ तक पहुँचा है, उन सभी चीज़ों के बारे में हमें यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो ये हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मैं Founder हूँ तो ये मेरे लिए जानना ज़रूरी है कि onpassive में क्या हो रहा है, क्या होने वाला है, वो इन्फॉर्मेशन हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं कोई भी वेबिनार मिस नहीं करूंगा फ्रेंड। इसके बाद ऐसा ने ये भी बताया था फ्रेंड कि मैं एक छोटा सा ऑफिस बनाऊंगा। ऑफिस में बोले तो आप अपने ही घर पे बना सकते हैं, एक छोटा सा ऑफिस टाइप का, मतलब एक माहौल क्रिएट कर सकते हैं जहां पर आप वेबिनार देख सकते हैं, आप वहां पे बैठ के onpassive के रिगार्डिंग नॉलेज ले सकते हैं, या फिर अगर आपसे कोई Founder मिलने आते हैं, आपके घर पे मिलने आते हैं, तो उनसे आप आराम से वहाँ पे मिल सकते हैं। तो ऐसा कुछ ऑफिस टाइप का अपने ही घर पर आप यहाँ पे बना सकते हैं। तो ऐसा मैं as a founder, as a brand ambassador ज़रूर करूँगा। इसके बाद यहाँ पर ऐसा एक पॉइंट और बोला था फ्रेंड कि हम फाउंडर्स, यानी कि अगर मैं Founder हूँ तो मैं एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी हूँ, मीन्स हमारा एक पहचान है। सो onpassive में कुछ मैं डिफरेंट करूँगा, यूनिक करूँगा, जो सबसे अलग हो, मीन्स वो हमारी पहचान को दर्शाए कि हाँ ये SURAJ SINGH है तो SURAJ SINGH है, ये गुरसमिंदर सर हैं तो गुरसमिंदर सर हैं, ये जस्सी सर हैं तो जस्सी सर हैं, ठीक है, ये नीरज सर हैं तो नीरज सर हैं। तो हमारी एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी होनी चाहिए, पहचान होनी चाहिए, हमें कुछ यूनिक करना है, कुछ डिफरेंट करना है जो सबसे अलग हो। तो ऐसा मैं करने की कोशिश करूंगा जो सबसे डिफरेंट बनाता हो, मीन्स यहाँ पे कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा करूंगा, कुछ यूनिक करूंगा जो सबसे अलग हो एंड सबके लिए फ़ायदेमंद हो। फ्रेंड कुछ भी एक्टिविटी कर सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं SURAJ SINGH हूँ, सो यहाँ पर मैं ऑलरेडी Founder भी हूँ एंड एक यूट्यूबर भी हूँ। यूट्यूब, यूट्यूब के जरिए यहाँ पे लोगों को इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, गाइड कर रहा हूँ, जो मैं सीख रहा हूँ वो मैं लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो मेरा एक ये यूनिक आइडेंटिटी बन चुका है, राइट। तो इसी प्रकार से हर एक Founder को इसी प्रकार से कुछ ना कुछ करना चाहिए जो उनकी अलग आइडेंटिटी हो। ये मैंने जस्ट एग्जाम्पल दिया अपना, I hope ये पॉइंट आप समझ पाए होंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स कुछ पॉइंट को मैंने अपनी तरफ से नोट किया है, उसके बारे में आपको बताना चाहता हूं कि एज अ Founder, अगर मैं Founder हूं, अगर हम Founder हैं तो हमें क्या-क्या करना चाहिए और क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए। I hope ये पॉइंट्स भी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएंगे। तो सबसे पहला पॉइंट कि मैं अपने सभी ब्रांड एम्बेसडर्स का, सभी फाउंडर्स का, मीन्स हमारे साथ में है या फिर जो मैं 1.4 मिलियन जो मेरे फाउंडर्स हैं, तो जितने लोगों की मैं हेल्प कर सकता हूं मैं डेफिनेटली करूंगा। किसी भी टॉपिक की रिगार्डिंग, किसी भी क्वेश्चंस की रिगार्डिंग कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम आती है उसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है, मतलब हर एक तरीके से उनका मैं हेल्प करूँगा, गाइड करूँगा। अगर कुछ करने को बोला जाता है, कुछ एक्टिविटी करने को बोला जाता है, ऑप्शन आता है कोई भी इकोसिस्टम में या onpassive में, तो डेफिनेटली यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा, उनको गाइड करने की कोशिश करूँगा, ताकि यहाँ पे किसी को कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट ना होने पाए, हर कोई आसानी से यहाँ पे आगे बढ़ सके। फ्रेंड दूसरा पॉइंट यहाँ पे ध्यान रखूँगा कि फ्रेंड्स मेरे मन में कोई भी नेगेटिविटी नहीं आनी चाहिए। एज अ Founder मेरे मन में कोई भी नेगेटिविटी नहीं आनी चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स हम सभी जानते हैं कि onpassive में हम क्या कर रहे हैं, क्या करने वाले हैं, किस लिए हम onpassive को डेवलप कर रहे हैं, ये onpassive लोगों की किस तरीके से हेल्प करने वाला है, उसके बारे में हम सभी यहाँ पे ऑलरेडी जानते हैं। तो अगर यहाँ पे कुछ भी इधर उधर होता है, डेट आगे पीछे होता है, तो यहाँ पे हमारे मन में कोई भी नेगेटिविटी नहीं आनी चाहिए। हमें इस इन चीज़ों को इग्नोर करना है और हम क्या कर रहे हैं, क्या करने वाले हैं, उन चीज़ों पे फोकस करके हमें आगे बढ़ते रहना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट पॉइंट में ध्यान रखूंगा फ्रेंड्स कि onpassive के जो प्रोडक्ट्स हैं तो उनके बारे में अगर किसी पर्सन को बताना है, किसी अदर पर्सन को बताना है, तो अपने प्रोडक्ट के बारे में उनको मैं कैसे बताता हूँ, इस पॉइंट को मैं ध्यान रखूँगा। ऐसे नहीं कि मैं यहाँ पे एक लिस्ट बना लूँ, उनको मैं कॉल करूँ, मैसेज करूँ, व्हाट्सअप करूँ, या फिर उनको एक मीटिंग के लिए उनको बुलाऊँ, इन्वाइट करूँ कि भैया आओ मैं आपके साथ एक प्लान शेयर करना चाहता हूँ, आपको इसके बारे में बताना चाहता हूँ। ऐसा मैं नहीं करूँगा फ्रेंड। इसके बारे में भी ऐसा नहीं बताया था कि अगर मैं Founder हूँ, ब्रांड एम्बेसडर हूँ onpassive का, एक सुपर यूनिकॉर्न कंपनी का, तो यहाँ पर इस पॉइंट को ध्यान रखूंगा कि अपने प्रोडक्ट्स के बारे में लोगों के साथ कैसे मैं बात करता हूँ, कैसे उनको मैं इसके बारे में बताता हूँ। तो इस पॉइंट को मैं ध्यान रखूंगा, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज लूँगा प्रोडक्ट के बारे में। सो डेफिनेटली यहाँ पे एक प्रोफेशनल वे में लोगों को मैं बताऊंगा इसके बारे में। यहाँ पर मुझे यानी कि हम सभी को लोगों को बताना नहीं, लोगों को मतलब कॉन्टेक्ट नहीं करना है, यहाँ पे हमें एक ऐसा माहौल क्रिएट करना है। I hope इस पॉइंट को आप समझ पा रहे होंगे। यहाँ पर हम सभी को एक ऐसा माहौल क्रिएट करना है कि लोग हमसे पूछें कि सूरज जी आप क्या कर रहे हो, आप ये सारी चीज़ें जो मैं आपके साथ देख पा रहा हूँ, आपके पास में देख पा रहा हूँ, आप जो कर रहे हैं तो ये क्या है, कैसे है, क्या मैं कर सकता हूँ ये चीज़ें। तो लोग आपसे पूछें, आप कुछ ऐसा माहौल क्रिएट करें, राइट। तो कुछ इस तरीके से हमें करना चाहिए, आ, कुछ इस तरीके से हमें पेश करना चाहिए कि लोग हमें पूछें कि सूरज जी ये onpassive क्या है, इसके बारे में मुझे बताइए, मैं इसके बारे में जानना चाहता हूं, अगर ये मेरे लायक है तो मैं इसे कर सकता हूं, प्लीज़ इसके बारे में बताइए। तो हमें कुछ ऐसा माहौल क्रिएट करना चाहिए as a founder, as a brand ambassador. Next point हमें ध्यान रखना चाहिए फ्रेंड कि हमें हमेशा onpassive को सपोर्ट करना चाहिए as a founder, as a brand ambassador. ठीक है, हर एक सिचुएशन में, हर एक पल में onpassive को सपोर्ट करना चाहिए। अगर यहाँ पे डेट इधर उधर, जैसे कि यहाँ पे मार्च की रिगार्डिंग हम सभी जानते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे हमारे मन में एक नेगेटिविटी आ जाती है कि यह कुछ नहीं हुआ, आगे क्या होगा, ऐसे होगा वैसे होगा। तो यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए फ्रेंड। हमें हर पल onpassive को सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि मैं यानी कि हम सब यहाँ पे Founder हैं। तो Founder होने के नाते एक एक चीज़ों को हमें समझना है कि onpassive ने अगर कोई प्रोसेस को रोका है, किसी एक्टिविटी को रोका है कुछ टाइम के लिए, कुछ दिन के लिए, तो क्यों रोका है उसको हमें समझना है और onpassive को फुल सपोर्ट करना है हर एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे टेक टीम डेफिनेटली हम सभी के लिए यहाँ पे काम कर रही है, जितने भी यहाँ पे प्रॉब्लम्स होती हैं उनको दूर करने की कोशिश करती हैं। तो यहाँ पे हमें हमेशा सपोर्ट करना चाहिए onpassive का friend, as a founder, as a brand ambassador, right. इसके बाद यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ आपको फ्रेंड, एक पॉइंट हमें ध्यान रखना चाहिए कि as a founder, as a brand ambassador, अगर हमारे मन में कोई आइडिया आता है onpassive के रिगार्डिंग, अगर मुझे लगता है कि onpassive को ये आइडिया काफ़ी हेल्प करेगी और इस आइडिया से onpassive का जो प्रोडक्ट है, जो टूल है, जो सर्विस है और बेहतर हो सकता है, तो ऐसा कोई भी आइडिया अगर मेरे मन में आता है सो डेफिनेटली onpassive को ज़रूर बताऊंगा, मीन्स एज सर को ज़रूर बताऊंगा इस आइडिया के बारे में कि सर ये आइडिया है, ये मेरा एक सजेशन है, अगर आप इसको देखें, समझें, फॉलो करें सो डेफिनेटली इससे जो हमारा प्रोडक्ट है, जो हमारा onpassive है, वो थोड़ा सा और ग्रो कर सकता है और बेहतर हो सकता है। तो ऐसा कोई अगर आइडिया आता है मेरे मन में सो डेफिनेटली मैं एज सर के साथ, onpassive के साथ ज़रूर शेयर करूँगा। लास्ट में एक पॉइंट और बताना चाहूँगा फ्रेंड कि onpassive में जिस टाइम पे हम लोग यहाँ पे मीन्स हमारे पास सब कुछ होगा, हम अच्छे से यहाँ पे अपने लाइफ को जी रहे होंगे, तो उस टाइम पे अगर मैं लोगों की हेल्प कर सकता हूँ, उस लायक में बन चुका हूँ कि लोगों की हेल्प कर सकूँ, सो डेफिनेटली यहाँ पे ऐसे लोगों की हेल्प करने की कोशिश करूँगा जिन्हें एक्चुअल में हेल्प की ज़रूरत है, क्योंकि एज अ ह्यूमन ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर हम ऐसा करते हैं फ्रेंड तो दिल से, अंदर से हमें यहाँ पे शांति मिलती है, संतुष्टि मिलती है, तसल्ली मिलती है फ्रेंड, अगर आप हम ऐसा करते हैं तो। सो, ऐसा जब टाइम आए कि हमारे पास सब कुछ हो, अगर मैं किसी की हेल्प करने के लायक बन जाऊं, सो डेफिनेटली यहाँ पे लोगों की हेल्प ज़रूर करूँगा फ्रेंड। सो ये था फ्रेंड कुछ पॉइंट एज अ Founder जो हमें करते रहना चाहिए, हमें ध्यान रखना चाहिए। आ, मैंने अपने तरफ से भी कुछ पॉइंट आपके साथ शेयर किया। आई होप ये सभी पॉइंट आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहे होंगे, आपको अच्छे लगे होंगे। वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इंपॉर्टेंट लगी तो फ्रेंड को शेयर कर दीजिएगा, एंड चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।